You will not leave Canada at the end of your stay. ज्यादातर visitor visa की जो application है उनको refusal में यही रीजन मिलता है। अभी आपने री application करनी तो इसको प्रूव कैसे करें, ये तो वहीं पे वहीं अटका हुआ है। visa officer का मानना है कि आप अपनी स्टे के एंड में Canada को लीव नहीं करोगे, तो इसको प्रूव करने का एक ही तरीका है, वो है अपनी home country से टाइस। आप अपनी application में जितना हो सकता है अपनी home country से अपने टाइस स्ट्रांग दिखाओ। जितने आपके टाइस आपकी home country से स्ट्रांग हो गए, चांसेस ऑफ वीजा उतने ही ज्यादा होते हैं। अभी किसी बिजनेसमैन की बात करो जिसका business बहुत अच्छा चल रहा है, चार पांच साल के business है, उसको वीजा बहुत जल्दी मिलेगा। हर कोई कंट्री उसको वीजा जल्दी देती है। इसके पीछे क्या रीजन है? क्योंकि उसके टाइस अपनी home country में स्ट्रांग है, उसका एक अच्छा खासा business है, वो पिछले चार पांच साल से काम कर रहा है। हर एक गवर्नमेंट को लगता है कि ये बंदा वापस अपने business के लिए जाएगा ही जाएगा, तो उसको वीजा देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपने भी अगर Canada visitor visa application करनी है, आप कोई भी काम कर रहे हो, चाहे वो business है, चाहे वो जॉब है, चाहे वो एग्रीकल्चर है, एटलीस्ट मिनिमम तीन डॉक्यूमेंट उसको प्रूव करने के लिए लगाओ। और वो काम आप कितने सालों से कर रहे हो उसकी डिटेल भी देना मत भूलना, क्योंकि यही मेन पॉइंट होता है visitor visa प्राप्त करने के लिए या refusal से बचने के लिए। जितना अच्छा आपका काम होगा, जितनी अच्छी आपकी सोर्स ऑफ इनकम होगी, चांसेस ऑफ वीजा भी उतने ही अच्छे होते हैं। अभी दूसरा फंड्स। अभी ज्यादातर लोगों को क्या लगता है कि जितने ज्यादा फंड्स होंगे या ज्यादा फंड शो करने से हमें वीजा मिलेगा। नहीं, बहुत सारी application जस्ट because के ज्यादा फंड्स होते हैं इसीलिए रिफ्यूज होती है। होता क्या है, बैंक स्टेटमेंट लगाते हैं, उसमें एक चार लाख की एंट्री होगी, फिर तीन लाख की एंट्री होगी, फिर पांच लाख की एंट्री होगी। या कोई भी रिसेंट टाइम में लार्ज डिपॉजिट होते हैं, स्टेटमेंट निकालते हैं, application के साथ लगाते हैं, वो तो सीधा पड़ा है, सामने पड़ा है। officer के को रीजन आप अपनी application रिफ्यूज करने का खुद दे रहे हो, क्योंकि आपने क्या किया, आपने लार्ज डिपॉजिट कराया, उसका सोर्स तो दिया नहीं। नहीं, ज्यादा फंड्स शो करने से कभी वीजा नहीं मिलता। फंड्स चाहे आप कम शो कर दो, बट आपकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री कितनी है ये मैटर करती है और बहुत करती है। मिनिमम एक अकाउंट की स्टेटमेंट लगानी चाहिए और वो स्टेटमेंट तीन चार पाँच छः मंथ पुरानी हो ज़्यादा बेटर है, और उसमें आपकी ट्रांजैक्शन हिस्ट्री मेंटेन हो। Visitor visa apply करना है, सिक्स मंथ लेट अप्लाई करो, but with strong statement apply करो। जितनी आपकी स्टेटमेंट स्ट्रांग होगी, चांसेस ऑफ वीजा उतने ही हाई होगी। उसके बाद मूवेबल एसेट्स, इनमूवेबल एसेट्स, कितनी प्रॉपर्टी आपके पास है अपनी home country में।
अभी ऐसा नहीं होता कि आप प्रॉपर्टी बेच के visitor visa पे जाओगे, नहीं, प्रॉपर्टी आपकी होम कंट्री से आपके टाइस स्ट्रॉन्ग दिखाएगी कि आपने इतनी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे की हुई हुई है या इतनी इतने की प्रॉपर्टी आपके पास है। दूसरा, आपने म्यूचुअल फंड्स में कितना डाला या और कोई एलआईसी में कितना, कितनी इन्वेस्टमेंट टोटल आपने अपनी होम कंट्री से की है और उसकी करंट डेट की वैल्यू, उसकी सरेंडर वैल्यू हुआ ना आज में उसकी कितनी वैल्यू। कोई भी एलआईसी की पॉलिसी आपने चार साल पहले लाई हो, ली होती है और visitor visa की एप्लीकेशन में चार साल पहले की जो पॉलिसी है उसकी कॉपी लगा रहे हो, वो तो चार साल पहले थी, आज उसकी वैल्यू क्या है। और बहुत सारे कंसल्टेंट इस चीज की गलती करते हैं, डॉक्यूमेंट लगा रहे हैं बट चार साल पुराना, उसकी क्या वैल्यू है। चार साल पहले आपने पॉलिसी ली, उसके बाद आपने ब्रेक करा दी होगी, तो हाई कमीशन के पास इतना टाइम नहीं है कि आपका एक एक डॉक्यूमेंट वो वेरीफाई वेरीफाई करते फिरे। उन्होंने देखना है आपने डॉक्यूमेंट अपडेटेड डेट का लगाया या नहीं लगाया, लगाया तो ठीक है, नहीं लगाया तो refusal. सो कोई भी डॉक्यूमेंट, चाहे वो प्रॉपर्टी का, चाहे वो एलआईसी का, चाहे म्यूचुअल फंड, बैंक स्टेटमेंट, और बहुत सारे लोगों के पास एफडीआर होती है, फिक्स डिपॉजिट उन्होंने कराया होता है और फिक्स डिपॉजिट को दो साल हो गए होते हैं चलती को, और दो साल पहले जो एफडीआर की कॉपी हो वो लगा रहे हैं, नहीं वो दो साल पहले की थी, आज उस एफडीआर की वैल्यू क्या है उस चीज का प्रूफ दो, तभी आपके अपने टाइस अपनी होम कंट्री से स्ट्रांग होंगे। उसके बाद फैमिली टाइस सबसे जरूरी है। फैमिली टाइस, आपकी फैमिली में कौन-कौन है, कितने मेंबर्स आपकी फैमिली में हो, ऑलरेडी कितने मेंबर्स के साथ रह रहे हो, आपके ब्रदर सिस्टर कितने हैं, आपके बच्चे कितने हैं। बहुत सारे लोगों को visitor visa की एप्लीकेशन जब अप्लाई करते हैं तो उनसे पूछा जाता है कि आपके ब्रदर सिस्टर कितने हैं, तो बोलते हैं कि है तो चार पांच, बट आप रहने दो, उनकी डिटेल मत डालो। क्यों नहीं डालोगे भाई, उसी से तो आपको वीजा मिलना है। जितने ब्रदर सिस्टर आपके अपनी होम कंट्री में होंगे, मतलब आपके फैमिली टाइस अपनी होम कंट्री में स्ट्रांग होंगे, आपके पास रीजन होगा अपनी फैमिली के पास आने का। तो यही मेन पॉइंट्स होते हैं, यहाँ पे हम नुकसान अपना करवा लेते हैं, क्योंकि वही डॉक्यूमेंट को अगर अच्छे से लगाओगे वीजा मिल जाएगा, स्ट्रॉन्ग प्रेजेंटेशन हर बार की तरह। और वही डॉक्यूमेंट को अगर आप ना तो अपडेटेड डेट के लगाओगे ना अच्छे से प्रेजेंट करोगे तो वीजा नहीं मिलेगा। सो नेक्स्ट टाइम अगर आपको भी ऐसी refusal मिलती है तो नेक्स्ट एप्लीकेशन करने से पहले इस video को जरूर देखो, ताकि कोई ना कोई बेनिफिट आपको मिल सके। धन्यवाद।